Hello everyone, welcome to my channel. I am Neha vedwan। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको ट्रांसिटिव एंड Intransitive verbs के बारे में बताना चाहती हूँ कि क्या इंट्रांसिटिव वर्ब होती है और क्या आपके transitive वर्ब होती है। तो सबसे पहले हम देखते हैं transitive verbs. Transitive verbs क्या होती हैं? जिन वर्ब को ऑब्जेक्ट की आवश्यकता होती है, ठीक है, जिन वर्ब को ऑब्जेक्ट की आवश्यकता होती है वो क्या होती है? Transitive verb require an object. तो आप कह सकते हो कि जो ट्रांसिटिव वर्ब होती है उनको रिक्वायर होती है किसकी? ऑब्जेक्ट की रिक्वायर होती है। जैसे कि हमारा फर्स्ट सेंटेंस देख लेते हैं, ही रोट ए लेटर, उसने लिखा। और अब यहाँ पे ये आपकी क्या हो गई? वर्ब हो गई। रोट हमारी क्या हो गई? वर्ब। राइट की सेकंड फॉर्म क्या होती है? रोट। तो राइट की second form wrote, write means लिखना। तो उसने लिखा, क्या लिखा ये आपको बताना पड़ेगा। जब आप वर्ब से क्वेश्चन करोगे उसने क्या किया, तो क्या जो आप क्वेश्चन करोगे क्या का जो आंसर आएगा वही आपका ऑब्जेक्ट होता है। तो जैसे कि इस वाले सेंटेंस में इसने बोला है ही रोट, तो उसने क्या लिखा? एक पत्र लिखा। हो सकता है वो एक किताब लिखता या एक पोएम लिखता या एक कहानी लिखता, कुछ भी लिख सकता था, लेकिन यहाँ पे इसमें हमें बताना पड़ेगा ना कि उसने क्या लिखा। पोएम लिखी, कविता लिखी, क्या लिखी उसने, जो भी आपको मतलब जो भी आप लिख रहा है वो पर्सन, वो आपको बताना पड़ेगा। तो ही रोट ए लेटर, उसने एक पत्र लिखा। तो यहाँ पे ये जो वर्ब है रोट, इसको आपके ऑब्जेक्ट की ज़रूरत है, तो ये आपकी कौन सी वर्ब है? Transitive verb. नेक्स्ट देख लेते हैं she gave. अब यहाँ पे इस सेंटेंस में हमारी वर्ब कौन है? गेव। गिव की सेकेंड फॉर्म क्या होती है? गेव। तो गिव मीन्स क्या होता है? देना। गिव की सेकेंड फॉर्म गेव। तो उसने दिया, क्या दिया, फिर से क्या आ गया। तो जब आपका क्या का जो आंसर आने वाला है वो क्या होता है? हमारा ऑब्जेक्ट होता है। तो उसने क्या दिया, उसने क्या दिया? She gave me a pen, तो उसने मुझे एक पेन दिया। अब यहाँ पे आपको दो चीज़ ध्यान में रखनी है। सबसे पहला तो कि जो ऑब्जेक्ट, जो ट्रांसिटिव वर्ब है वो ऑब्जेक्ट लेती है। दूसरी चीज़, अब ऑब्जेक्ट आपके दो भी हो सकते हैं, जैसे कि इस वाले सेंटेंस में आपके दो ऑब्जेक्ट हैं, है ना। She gave me a pen. अब इसमें ये वाला, ये आपके जो ऑब्जेक्ट हैं, ये इसके लिए मैं अलग से वीडियो बनाऊंगी। फिलहाल हम ट्रांसिटिव वर्ब पढ़ते हैं। तो इसमें आपकी जो she gave me a pen, यहाँ पे क्या है, ये uh, इसको, इस वर्ब को किसकी ज़रूरत है? ऑब्जेक्ट की ज़रूरत है। तो transitive verb require an object. तो यहाँ पे भी हमारे जो, uh, जो मोटिव है वो कंप्लीट हो रहा है कि ट्रांसिटिव वर्ब को ऑब्जेक्ट की ज़रूरत है, इसके बिना हम ट्रांसिटिव वर्ब नहीं यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं Intransitive verb. Intransitive verb क्या होती है? जिसको जो वर्ब की, जिसको वर्ब की आवश्यकता नहीं होती है, बिना वर्ब के, बिना ऑब्जेक्ट के भी वो एक तरह से वो सेंटेंस कंप्लीट ही माना जाएगा। ये लेकिन ये जो सेंटेंस है ये इनकम्प्लीट है बिना ऑब्जेक्ट के। तो जैसे कि ही रोट, उसने लिखा, अब जब तक आप ये नहीं बताओगे कि उसने क्या लिखा तो ये इनकम्प्लीट है। लेकिन यहाँ पे जो ट्रांस Intransitive वर्ब जो होती हैं उनको ऑब्जेक्ट की ज़रूरत नहीं होती है, वो बिना ऑब्जेक्ट के भी क्या होते हैं, कंप्लीट होते हैं अपनी सेंस में, ठीक है।
तो सेंटेंस देख लेते हैं। द बेबी क्राइज, बेबी क्या कर रहा है, क्राई कर रहा है, रो रहा है। अब यहाँ पे देखो, क्या ये बताने की ज़रूरत है, इससे आगे आपको कुछ बोलने की ज़रूरत है? भाई द बेबी क्राइज, बेबी रोता है, सबको पता है बेबी रोता है। तो यहाँ पे इसको जो ये आपकी क्राई वर्ब है, इसको ऑब्जेक्ट की नीड नहीं है। नेक्स्ट देखते हैं, दे जंप, वे कूदे। अब भाई वे कूदे तो कूद गए, अब इसमें भी ऑब्जेक्ट को बताने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। तो जो वर्ब आपकी ऑब्जेक्ट, जिसको ऑब्जेक्ट की नीड होती है वो आपकी ट्रांसिटिव वर्ब, और जिसको ऑब्जेक्ट की नीड नहीं होती है वो आपका Intransitive verbs होती है। और नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके लिए लेके आने वाली हूँ ऑब्जेक्ट कितने होते हैं और क्या आपके, कैसे आपके ऑब्जेक्ट को यूज़ करना है, कहाँ आपको कौन सा ऑब्जेक्ट यूज़ करना है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तो चलिए बाय।